हेले दोस्तों अब सब्सक्राइब लेकिन गलत नहीं है लेकिन चीज्जे तब गलत हो जाती है जब आप सेम टू सेम कॉपी करते हैं आज में आप लोगों को बॉलुड की उन टॉप 10 मुविस के बानाइं बताऊंगा जो Korean movies की copy है तो वीडियो को last तक जरूर देखना और चैनल अपन नए आए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके उस बगल वाले बैल आइकन को जरू दबाना ताकि हमारी आदे वाले वीडियो आप मेशना करें नमर 10 एक विलन सिद्धाद मलवटरा शद्दा कपूर और एक विलन मुवी को लोगोंने काफी पसंद किया था विग कहानि बिलकुल अलग थी मोह सुरे के डायरेक्शन में बनी इस मुवी मेरी थे श्दिश्द्पूक के विलन के रोल को काफी पसंद किया गया था लेकिन बहुत कम ही लोग जानते हैं कि यह मुवी कोरियन मुवी आई सो दर डेवल की कॉपी है हाला कि बॉलिवट वर्जन में उतने हिंसक फाइट जिन्स नहीं थे जितने की कोरियन वर्जन में इस मुवी ने बॉक्स ऑफिस पर ठिक्ठा कलेक्शन किया था मुवी में एक्स पुलिस ऑफिसर के रोल में इम्रान हास्मी को कुछ लापता सेक्स वर्कर्स को डोनने का काम दिया जाता है लेकिन यहां मुवी भी सूपर हिट कोरियन मुवी दख चेसर की कॉपी है जॉन अबराम स्टार यह मुवी 2016 में रिलिज हुई थी यह मुवी कोरियन मुवी दफ रॉंग नौवियर की ओफिसल रिमेक है इस मुवी की कहाने की बात करें तो इसकी कहानी एक मिस्टेरियस आदमी और एक लड़की के बारे में है मुवी में लड़की को किड्नेप कर लिया जाता है और उसकी मा को मार दिया जाता है फिर उस लड़की को बचाने के लिए हीरो किसी भी हद तक जाता है नबर साथ जिंदा यह मुवी 2006 में रिलीज हुई थी इस मुवी में जौन अबराम और संजदर लीडोल में नजर आये थे यह वही कोरियन मुवी ओल्ड वॉय की रिमेक है एक्शन थ्रिलर मुवी ओल्ड वॉय साउथ कोरिया की बहतरें फिल्मों में से एक है जबकि जिंदा एक फ्लॉप मुवी है मुवी एक ऐसे आदमे की कहानी है जिसे किड्नेप करके 15 साल तक एक सेल के अंदर रखा जाता है सेल से बाहर आने के बाद वह आदमी यह जाने की कोशिस करने लगता है कि उसे 15 साल तक एक सेल के अंदर क्यों रखा गया था नमबर 6 रॉक ओन फरन अ स्ट्री में नाका में रहते हैं क्योंकि उनका बैंड कुछ मत बेदों के कारण अलग हो जाता है लेकिन सालों बाद वह अपने सपनों को पूरा करने के लिए फिर से एक साथ आते है नबर पांच जजबा एस्वारे राय स्टार यह मुवी भले ही बॉक्स ऑफिस पर ज्या बच्चन एध्या बालन और नवाजोत दिन सिद्धी की स्टार यह मुवी 2016 में रिलिस की गए थी यह मुवी भी साउथ कुरियन मुवी मॉन्टेज की कॉपी है इस मुवी में अमिता बच्चन ने एक सतर साल के बुजूर का रोल किया है जो पुलिस और पादरी की मदद से वो लोगों को डुनने की कोसिस करता है जो उसकी पोदी को किड्नैप करके मार देते है नमबर तीन आवारा पन इम्रान हासमी स्टार यह मुवी 2007 में रिलिस हुई थी इम्रान हासमी की बाकी की मुवी की तरह इस मुवी के गाने भी सुपर हिट रहे थे मुवी के गाने तो 對ोपन हो गए लेकिन यह मुई शुक्र है यह Beenden कौपी है यह कि कहाने की बात कर दो अपने बोस की मालकीद नजर रखने के लिए कहा जाता है लेकिन चब उसे पता चलता है कि उसका विद्धिक काशला कर साल 2016 में rap शुबंगन न की कौपी थी एक क्लासिक साउथ कुरियन मुवी है जिसमें एक्स वॉक्सर और अंधी लड़की को दिखाया गया है फिर दोनों में दीर दीर प्यार हो जाता है जिसे उनकी जिन्दगी हमेशा के लिए बदल जाती है साल 2015 में रिलेज हुई है मुवी भी साउथ कोरिया की फेमस मुवी मस्करडे से कौपी किया गया है इसके अलावा सल्मान खान की एक और मुवी भारत भी साउथ कोरियन मुवी एन ओट तु माइफादर की ओफिस्यल रिमेट है